है लो इस्टुडेंट्स हम आज की इस नई वीडियों बात करने वाले हैं इस अभी तक में क्या पढ़ा है हमने अभी तक एवलिएशन यानि यानि अभी तक एक्सप्रेशन के वारे में पढ़ लिया और पड़ चुके हैं तो इस वीडियो को देखने से पहले आपके पास कि है इस टापिक की नॉलेज क्कमपल्सरी है तभी आपको समझने आने वाला है यह अवह कि इल्वह कि इस न लिंक मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरुबात करते हैं अपना फर्स टॉपिक है वो इवेल्यूटिंग अर्थमेटिक अब देखो अर्थमेटिक एक्सप्रेशन को जो हैं वो कैसे तरीके से उसमें आपको यूज में आएगा और प्रेटर का प्रेसिदेंस वह किस तरीके से टास हमारे पास है लगाए कि टू प्लस थ्री जैसे की हमारे पास दो वेरियेवल है एक कॉमा भी और हमने वेल्यूज बना लिया अपना की डी इस एक्वल्स टू ए इंटू बी और प्लस सी तो अब इसको कैसे करेंगे ठीक है इसमें पर यूज होगा ऑपरेटर प्रेसिदेंस लेकिन यह पूरा प्रेसिदेंस में नहीं चलेगा इसमें एक चीज आपका एक रूल और लगने वाला है उस रू यह बिलने ए और ठीक है यह यह बी और यह यह तुम्हारे दो इंट के हैं और यह दो फ्लोट के हैं इन दौनों का रेटाइप अलग अलग है तुछ आपका कंपाईरर वो क्या करेगा वह इनको अप्ग्रेट कर देगा ठीक है वह कैसे करेगा तो उसके लिए हम यह पढ़ अब देखो किया है अगर तुमारा एक आर्गुमेंट कोई कॉप्लेक्स नं सब्सक्राइब था दूसरे वाले को भी कॉंप्लेक्स नंबड अगर मैं ही क्या कर देगा convert ठीक है ठीक है भाई या दूसरा रूल क्या बोलता है दूसरा रूल यह कि अगर एक इन दोनों में से अगर एक दूसरे वाले को भी convert करतेगा ठीक है अब तीसरा क्या बोलता है कि अगर दोनों इंटीजर है तो यह किसी को भी आपको यहां से किसको क्या वैली गई तो मैं आपको यहां से बिल्कुल बेसिक समझा दिता हूं यहांसे जो एक वैली है वो टू है वो जो बी की वैली है वो जो वो शेक्स है ठीक है अब हम क्या करेंगे हमने एक वरिव ले ले ठीक है अब फ्लोट इस इकवल्स टू एट वैसे तो यहां एट पैंट वैसे देदे को जेकरने वह एट पॉइंट जीरो ही लेगा वहापर ठीक है एट पॉइंट जेरो हमने अगर आप इसको एवैल्यूएट करना चाहते है ठ इकवल्स टू एप्लस बी ठीक है एट प्लस भी इंटू सी ओके ठीक है अब देखो यहां पर क्या होगा अगर सबस्पर पहले हैं मैं समझ ना है कि सका इंप्लेट इंप्लीशिट टाइप कन वर्जन तो सबस्पर यहां पर जो एपलस भी एक इसका रिदिलिट क्या वो कैसी value है यह आपकी integer value है ठीक है और यह 8.0 आपकी floating point value है हाँ भईया यह floating point value है ठीक है अब अगर तुम दो integer value को चोड़ोगे तो यह उसका result हो क्या ने वाला है इसका जो result है a plus b का जो result है वो आपका यहाँ पर integer ठीक है integer आएगा लेकिन अब जो यह c है यह क्या है यह float है c आपका float है और अभी मैंने आपको बताया था कि अगर एक argument आपका float होता है तो दूसरे वाले कोई float में convert कर देगा तो आपका compiler क्या करेगा इस int की जगह इसको float में convert कर देगा ठ ठीक है अब जो आपका answer आने वाला है वह आएगा float में ही ठीक है अब इसको पूरा evaluate करने से पहले एक चीज़ और ध्यान रखने हैं आपको वह यह कि जब अब यहां पे आपको एक चीज़ और देखने है देखो मैंने भी आपको इची़ बताई थी वह यह रही कि यह arithmetic expression कै इसे value करें on the basis of operator precedence अगर आपने ते आपने पडाया तो आपको वह जरूर देखना है तो पहले तब यहां और यह फिर उसके बात प्लस को करेगा नेक्स्ट अप्यान टॉप्यक वो हमारा वेलिवेटिंग रिले इंट यहां पर क्या होगा यहां पर किया है कि जो में जितने भी रिलेशनल ए mur entscheiden वंबनें उनको कसे वेलिवेट करेंंगे हम जब से पहले कि size expression लेएं, हम यहाँ पर लेएं इस को कि a पहले कुछ value ले डिएं ठीक है, a की value 2 है, b की value 5, यहाँ से लिखते हैं भई, a की value 2 है, b की value को 5 माल लेते हैं और हम एक c की value ले लेएं विश weten 10, अभ हमारे बस पहला expression आया, पहला expression किया आया हमने रिखा कि a is greater than two ठीक है sorry a should be greater than b हमने पहला expression दे ठीक है भाई या अब तुम्हें चीज़ याद रखने कि इसका result आएगा वो क्या आएगा इसका result की दो ही possibility है या तो true आएगा या false और वो proper लिखके आएगा आपका ठीक है यह मना highlight कि है लेकिन इसका इसका जो answer आएगा वो इस तरीके से आएगा अब बताओ पहले इसको देखो क्या a की value b से बड़ी है अब देखते है बाई a की value two है और b की value कितनी है five बताओ क्या यह false है true भाई यह जो साफ-साफ देखा रहा है false है ठीक है तो तो तुम्हें इसका answer मिलेगा इस तरीके से question ले लिए हमने कि b is greater than इस तरीके से क्या बी सी से बड़ा है अब इसका अंजर क्या आएगा यह b की value five है और c के लिए कि a बराबर five and b is equals to six and c is equals to ten and d is equals to fifteen वह मैं expression लिखते हैं वह आपका इस तरीके से a should be greater than c okay a should be greater than c और less than d अब देखो यह कैसे वेल्यूट होगा यह बहुत interesting है भाई यह तो बड़ा मतलब वह ऐसा लग रहा है कि कैसे solve होगा देखो इसको तुम्हें करना डिवाइड करना किस तरीके से कि a should be greater than c a c से बड़ा होना चाहिए ओके इसको इस तरह लेलो और एंड ठीक है एंड c less than d अब हाँ अब सॉल्व हो जाएगा यह बहुत अच्छी बात है अब देखो सब्सक्राइब कर रहे हैं अब जो एकी वैली वह हमारी फाइव है ठीक है और c की वैल्लिव है कितनी है टैन और यहां पर कांसर अपरेटर लग गया एंड अपरेटर एं एंड अपरेटर कंडिशन यह होती है कि उसकी जो दोनों ऑपरेंट्स हैं वो ट्रू होने चाहिए बहुत सही तुम्हें यहाद है अच्छी बात है यह दोनों ट्रू होने चाहिए ठीक है अब देखो क्या होगा एक ही वैल्यू सी से बढ़ी है एक ही वैल्यू 5 है और c की टैन है नहीं है ठीक है है तो इसका अंसर क्या आएगा अब एक ही एक कंडिशन फॉल्स हो गए दूसरी कंडिशन लिघ्यक ही नहीं करता है अंड उपरेटर है यह बात है अर मैं एक ओर Con nըे ले रहे हैं और फांपर हमोशन ले रहे तें यहां पर acting the यहां पर डिगर हिर less than A ओके ठीक है D A से less than D A से चुटा होना चाहिए और बताओ क्या करें कि ये D less than A अब A किसे चुटा है एक किसी चुटा ही नहीं है है इसको इस तरह कर लेते हैं ठीक है ठीक है भाईया अब चलो इसको solve करते हैं देखो कैसे solve होगा ये D less than कैसे लिखेंगे भाईया इसको लिख लो D less than A और end ठीक है end फिर उसके बाद इसको किस तरह लिख लें इसको हम लिख लेंगे A less than B अब हमारी बन गहीं कितनी condition भाईया हमारी बन गहीं है दो condition बहुत बढ़िया वो कैसे इसको मान लो तुम condition नमबर वन और इसको टू लेकिन यहां बैठा है end operator end operator किया condition की दोनों जो वन और टू है वन और टू दोनों क्या होने चाहिए true तभी इसका जो result है पूरा true आईगा all over ठीक है D की value less than D की value कि इतनी है 15 फिर से मैंना कहला जवाब को इसका answer true बताना था मुझे तो इसको हम ऐसे कर देते हैं ठीक है अब यह से हो जाएगा कि D की value इसे बढ़ी है हाँ बढ़ी है तो इसका answer हो जाएगा true बहुत अच्छी बात अब यह end operator आगे बढ़ेगा कि A की value B से कम है हाँ इसकी value इसे कम है तो इसका final answer आएगा वह इसका answer आएगा true ठीक है होप करूँ है कि तुम्हें यह वाला concept समझ में आया होगा और मैं धीमदी में इसलिए बढ़ाता हूं भाई कि तुम्हें अच्छे समझ में ठीक है किसी को अगर slow लग रहा है तो fast कर लो option होता है और किसी को यह भी slow लग रहा है तो इसको और slow अरकर देख सकते हो चलते हम आगे next topic की तरफ next topic क्या evaluating logical expressions देखो यहां पर तुम्हें एक छोटी चीज का याद रखना है कि जब भी यह logical expressions तुम्हें evaluate करने को आएंगे तो बस एक चीज याद रख लेना कि जो मैंने पहले तुम्हें बताया था arithmetic operator के अंदर की arithmetic expressions जो है तुम्हारे ठीक है उनको evaluate कर रहे थे हम किसके basis पर operator की precedence के basis पर हाँ तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर इसके इसको अगर सबसे पहले एक expression है जिसके अंदर यह त्यहले थीन हो है ठीक है ठीक है ठीक है थीन है तो क्या होगा सबसे प्राइवरेटी तुम किसको दोगे सबसे प्रारिटी थुम्हें सहौल करना है इस नॉट को नॉमबर वन फिर उसके पाद एंड और फिर सको ठीक है ठ हमारे पास यह expression किस तरीक एक्षप्रेशन ले वह एक्षमक्स ओठाल देविए इसको ले डेते हैं चलू एक एक इसम्पल कुम्हार आ कि अगरे यह जो बी कि एड और फिन सवाइन भौकश पिधार लेके लेते हैं त 광ant ए और बी ए और बी एंड नौट सी अब देखो यह कैसे इसको separate करेंगे हम इसको कैसे evaluate करेंगे सबसे पहला point यह है कि अभी मैंने तो मताया कि priority wise ठीक है तो सबसे प्राइलिटी किसके है भाई सबसे प्राइलिटी आपने बता ही दूसरा रेकेट हमें बनाना है रेट से ले रहेते हैं अब यह हो गया B and not C ठीक है B and not C अब तीसरा रेकेट क्या हुआ है तीसरा रेकेट बना लो इसका भाई तो कैसे वैल्य उठेगा यह यहां से अब जो not C का जो answer आएगा न ठीक है अब फिर उसमें क्या होगा अब यह हो जाएगा अगर not C के लेट सबस कुछ answer आता है मान लो इसका अंसर कुछ भी आए लेट सबस हम इसका X answer मान लेते हैं ठीक है यहां से X answer मिला तो क्या हुआ ए और B and X अब यहां पर कैसे हो गया इस तरीका होगाkim जो इसका result आएगा ठीक है जो इसका result आएगा और फिर छो यहज़ू ए है यह वाला ठीक है अब इसमें और इसमें नेक्स्टराब का हो जाएगा इस तरीके से ए और यहां का result आया जो कुछ भी आपका result आया हुआ है ठीक है तो फाइनल एक्स्प्रेशन आपका इस तरह ये वैल्यूट किया जाएगा ओके अब चलते हैं आगे अब आगे समझते हैं टाइप कास्टिंग यह क्या होती हुई है देखो कई बार क्या है कि हम प्रोगी प्रोग्रामिंग कर रहे हैं और हमें लगता है कि हमें सपोस कि हमने क्या किया था है इंपली सिट में जो भी टाइप कंवर्जन होता है डिटाइप का वह आटोमेटिक होता है ठीक है कई वार हम हमें लगता है कि हमने कुछ ऐसा प्रोग्राम बना दिया है जहां पर यूजर अगर कोई भी वैल्यू एंटर कर रहा है तो हम उसको प्लोटिंग मैं चाहते है ठीक है तो हम क्या करेंगे रहते हैं इसको चेंज कर सकते हैं किस तरीके से आपको चैंज टाइब में चेंज करना है सबसे पहला पॉइंट यह है अगर आपको जिस भी डिटर आप में चेंज करना है इसको पहले आप लिखो जिए टाइप का नेम ठीक है? उसके बाद आपको जिसको भी change करना है घीक है? जिसको भी change करना है यह रहा इसके अंदर लिख दू ठीक वह यह कैसे कहने ही? देखो मैं एक examples से मैं यह भी समझा देता हूँ ठीक है? इसका मैं example ले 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 लेते हैं ठीक है? यह देखना अब ही इस तरीके से हाँ हमारे पास है वैरियेवल एइस इक्वल्स टू टैन ओके और बी इस इक्वल्स टू 20.5 20.5 और देखो ए और बी जो है यह तमारा कॉंस है यह हमारा इंटीजर है यह तुमारा इंट का और बी किसका है यह भी फ्लॉट का थी कहा बहुत अच्छी माथ है अब देखो एक हमारे पस नेक्स्ट एक और रेइल इस एक का न रहे चाहें लेड़ा सब्सक्राइब आपका है तो वो क्या करेगा यहां पर अगर हम एड़ करेंगे ए प्लस बी को तो जो आपकर आंसर आएगा वह सिर्फ थर्टी आएगा ठीक्ड क्योंकि यह पॉइंट फैव ले गाई नहीं पॉइंट फाइप जो है यहां पर उसको लेगा यह नहीं ठीक है यह पॉइंट फाइव देख रहे हैं अब इसको यह लेगा यह नहीं तो हमस्के बचने के लिए मैं क्या करना है हम चाहते हैं कि इसका रिजल्ट एक प्लस बीका उसको फ्लोट में अनवर्ट कर दें तो यहां पर ठीक है पूस इंट बना रहें देते हम इसको फ्लोट में कर लेते हैं फ्लोट है 10 प्लस 20.5 तो आपका जो भी रिजल्ट आएगा वह तो यहां से नॉर्मल पहले रिजल्ट हमारा क्या रहा था हमारा था 30 ठीक है तर्ट आ रहा था लेकिन अब क्या आएगा आएगा थार्टी पॉइंट फाइफ क्योंकि हमने जो हमारा रिजल्ट आ रहा था सक्क्रमने कर दिया ठीक है अपका ही प्रॉस्टर होता है सिंपली टाइब कास्टिंग का अब इसमें कुछ इशूस इसमें आपके इशूस क्या क है ठीक है अगर आपका इंटिका टू है तो यह फ्लोट में कितना हो जाएगा वह यह 2.0 बहुत अच्छी बात है अगर कई बापस चले जाएंगे लटा सब्सक्राइब कि हमारी वैल्यू है यहां पर इसको इस तरह समझो अगर हमारे पास एक वैल्यू है भाई क्या फ्लोट में है वैल्यू है तुम्हारी टू पॉइंट फॉर फाइफ ठीक बहुत अच्छी वैल्यू थी हमने यह कर आए उसको टाइप कास्टिंग कोई मतलब नहीं हमने कर दिया भाई शौक थामे करने का नहीं नहीं सीखे थे हम हमने का जी टाइप कास्टिंग हटो हमने हमने उसको एट में लियां हमने का रहे भाई बहुत अच्छा देखो एंट में क्या गाटा होता है पुए लेक्ट्ट्र पढ़े नहीं थे वो आदे मचले गही थे तो देखो उनके साथ क्या होगा फिर उनके साथ जो इसका अंसर रह जाएगा न कितना रह जाएगा तो बताओ यहां पर क्या गाटा हुआ यह तो इतनी वड़ी वेलियू थी यह 2 रहा गई स्रिफ तो इसमें क्या गाटा हुआ? यह गाटा होता है अबका प्रैसिजन का यह ठीक है अभी तो यह सिर्फ 2 है अगर हम मान लोग कोई multiply कर रहे होती है अगर तो हमारा कितना बाड़ा loss हो जाता है समझ रहे हैं करोड़ों गाटा हो सकता है अगर इस चोटा सा point इस तरीकी से अगर हम calculation करेंगे तो ठीक है वो करोड़ों गाटा हो ही मजाकता है जो बस फिर चलते हैं